हेलो एवरीवन, Dangi Academy पर आप सभी का स्वागत है। Reet Pariksha के लिए Dangi Academy पर रीट की तैयारी को बेहतर करने के लिए Dangi Academy पर आप लोगों के लिए ओल्ड क्वेश्चंस पेपर अपलोड किए जा चुके हैं। साथ ही इस एकेडमी पर मॉडल पेपर भी प्रोवाइड किए जा रहे हैं, जिससे आप अपनी तैयारी को और बेहतर कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो लेक्चर में आप देखेंगे हिंदी का मॉडल पेपर। तो देख लेते हैं इसमें क्वेश्चंस किस टाइप से आते हैं। यहाँ पर आपको एक गद्यांश दिया गया है। इस गद्यांश को पढ़कर जो प्रश्न दिए हुए हैं उनके उत्तर देना है। तो हमेशा इस तो इस गद्यांश को ध्यान से पढ़िए। भारतीय साहित्य का आदर्श उसका त्याग और उत्सर्ग है। यूरोप का कोई व्यक्ति लखपति होकर जायदाद खरीदकर कंपनियों में हिस्से लेकर और ऊंची सोसाइटी में मिलकर अपने को कृतकार्य समझता है। भारत अपने को उस समय कृतकार्य समझता है जब वह इस मायाबंध से मुक्त हो जाता है, जब उसमें भोग और अधिकार का मोह नहीं रहता। किसी राष्ट्र की सबसे मूल्यवान संपत्ति उसके साहित्यिक आदर्श होते हैं। व्यास और वाल्मीकि ने जिन आदर्शों की सृष्टि की है वे आज भी भारत का सिर ऊंचा किए हुए हैं। राम अगर वाल्मीकि सांचे में ना ढलते तो राम ना रहते। सीता भी उसी सांचे में ढलकर सीता हुई। यह सत्य है कि हम सब ऐसे चरित्रों का निर्माण नहीं कर सकते, पर एक धनवंतरी के होने पर भी संसार में वेदों की आवश्यकता रही है और रहेगी। ऐसा महान दायित्व जिस पर है उसके निर्माताओं का पद कुछ कम जिम्मेदारी का नहीं है। कलम हाथ में लेते ही हमारे सिर पर बड़ी भारी जिम्मेदारी आ जाती है। साधारणतः युवावस्था में हमारी निगाह पहले विध्वंस की ओर उठ जाती है। हम सुधार करने की धुन में अंधाधुंध शर चलाना शुरू करते हैं, खुदाई फौजदार बन जाते हैं, परंतु आंखें काले धब्बों की ओर पहुंच जाती है। यथार्थवाद के प्रवाह में बहने लगते हैं, बुराइयों के नग्न चित्र खींचने में कला की कृतकार्यता समझते हैं। यह सत्य है कि कोई मकान गिराकर ही उसकी जगह नया मकान बनाया जाता है। पुराने ढकोसलों और बंधनों को तोड़ने की जरूरत है, पर इसे साहित्य नहीं कह सकते। साहित्य तो वही है जो साहित्य की मर्यादाओं का पालन करे। अब प्रश्न देख लेते हैं कि इस गद्यांश के आधार पर कौन-कौन से प्रश्न दिए हैं। निम्न में से विकारी शब्द नहीं है। भारत, लखपति, कंपनियां, यदि। तो हमें विकारी शब्द नहीं है वो बताना। बाकी भारत, लखपति, कंपनियां तो विकारी शब्द है, यदि कोई विकारी शब्द नहीं है तो ऑप्शन नंबर फोर्थ आपका सही आंसर हो जाएगा। तत्सम व तद्भव शब्दों का असंगत युग्म है। उच्च, ऊंचा, हस्त, हाथ, नव्य, नया, अच्छ, आंख। तो तत्सम और तद्भव असंगत कौन से होंगे? अच्छ और आंख। आंख का तत्सम शब्द होता है अक्षी। तो ये दोनों संगत नहीं है, बाकी सभी संगत हैं। साहित्य तो वही है जो साहित्य की मर्यादाओं का पालन करे। रेखांकित शब्द है जो बताना हमें कि गुणवाचक विशेषण है, संकेतवाचक विशेषण है, संबंधवाचक सर्वनाम, निजवाचक सर्वनाम किस प्रकार का है ये? वो है निजवाचक सर्वनाम, जो निजवाचक सर्वनाम में आएगा।
भारतीय साहित्य का आदर्श उस त्याग और उत्सर्ग है। उत्सर्ग रेखांकित शब्द का अर्थ बताना हमें न्योछावर, तेज, प्रेम, सहानुभूति। तो उत्सर्ग हो जाएगा न्योछावर। हम सुधार करने की धुन में अंधाधुंध शर चलाना शुरू करते हैं। रेखांकित पद में कौन सा समास है? यानी अंधाधुंध में कौन सा समास है? अव्ययीभाव, तत्पुरुष, कर्मधारय, द्वंद्व। जल्द ही आपको Dangi Academy पर समास और संधि के लिए बहुत ही सिंपल ट्रिक से एक वीडियो मिल जाएगा, जिससे आप बहुत आसानी से किसी भी शब्द में और किसी भी वर्ण में पता लगा सकते हैं कि किसमें कौन सी संधि है और कौन सा समास है। तो यहाँ पर अंधाधुंध में समास है अव्ययीभाव समास। अगला गद्यांश पढ़िए और उसके आधार पर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। इष्ट के कार्य क्षेत्र में हमें और भी कई प्रकार के लोग मिलते हैं, जिनमें कुछ ऐसे भी होते हैं जिनमें हमें पूर्ण घृणा होती है। इनके द्वारा हमारे इष्ट देव के व्यक्तित्व का पूर्ण विकास दिखाई पड़ता है। इनके बीच उनका रंग और भी खुल पड़ता है। राम भी हमारे काम के हैं, रावण भी हमारे काम का। एक में हम अपने लिए प्रवृत्ति का क्रम पाते हैं, दूसरे में निवृत्ति का। जीवन में इस प्रवृत्ति और निवृत्ति का प्रवाह साथ साथ चलता रहता है। दुराचारी भी यदि अपने दुराचार का फल संसार के सामने पूर्ण रूप से भोग लेता है तो संसार के लिए उपयोगी ठहर जाता है। यदि पापी अपने पाप का फल एकांत में या अपनी आत्मा में भोग कर चला जाता है तो वह अपने जीवन की सामाजिक उपयोगिता की एकमात्र संभावना को भी नष्ट कर देता है। पाप का फल छिपाने वाला पाप छिपाने वाले से भी अधिक अपराधी है। पर ऐसे बहुत से लोग हैं जो किसी का घर जलाते हाथ जलता है तो कहते हैं कि होम करते हाथ जला है। यदि कहीं पाप है, अन्याय है, अत्याचार और अन्याय का फल ईश्वर के ऊपर छोड़ देना व्यक्तिगत आत्मोन्नति के लिए चाहे श्रेष्ठ हो, पर अन्यायी या अत्याचारी अपना हाथ नहीं खींचता है। तो लोक संग्रह की दृष्टि से वहाँ उसी प्रकार आलस्य का या कायरपन है, जिस प्रकार अपने ऊपर किए हुए उपकार का कुछ भी बदला ना देना कृतघ्नता है। दुराचारियों के जीवन का सामाजिक उपयोग करने के लिए श्री कृष्ण भगवान ने अर्जुन को युद्ध में प्रवृत्त किया। अब प्रश्न देख लेते हैं। एक में हम अपने लिए प्रवृत्ति का क्रम पाते हैं, दूसरे में निवृत्ति का। इस शब्द का आशय बताना है, निवृत्ति मतलब क्या होगा? निकट होना, दूर होना, निष्फल होना या उदार। तो यहाँ पे निवृत्ति मतलब हो जाएगा दूर होना। अगला प्रश्न है, दुराचारियों के जीवन का सामाजिक उपयोग करने के लिए श्री कृष्ण भगवान ने अर्जुन को युद्ध में प्रवृत्त किया। ये वाक्य किस काल का है? सामान्य भूतकाल का, सामान्य वर्तमान काल का, अपूर्ण वर्तमान या अज्ञात। तो ये है सामान्य भूतकाल का वाक्य है। यदि पापी अपने पाप का फल एकांत में या अपनी आत्मा में भोग कर चला जाता है तो वह अपने जीवन की सामाजिक उपयोगिता की एकमात्र संभावना को भी नष्ट कर देता है। इस मिश्र वाक्य में आश्रित उपवाक्य क्या है? संज्ञा आश्रित उपवाक्य है, विशेषण आश्रित उपवाक्य है, क्रिया विशेषण या कोई भी नहीं। तो यहाँ पर बताना है हमें कि ये जो मिश्र वाक्य है इसमें आश्रित उपवाक्य कैसा है। यहाँ पे वो क्रिया के बारे में बता रहा है कि वो अपना भोग कर चला जाता है, अपना जो पापी अपना फल है। तो यहाँ पर हो जाएगा क्रिया विशेषण उपवाक्य।
इसकी व्याख्या देख लेते हैं। जब कोई आश्रित उपवाक्य प्रधान उपवाक्य की क्रिया आदि की विशेषता बतलाए तो उसे क्रिया विशेषण आश्रित उपवाक्य कहते हैं। क्रिया विशेषण आश्रित उपवाक्य प्रायः यदि, जहाँ जैसे यद्यपि, क्योंकि, जब, तब आदि एक ही शब्द में प्रारंभ होते हैं तो वहाँ पर उपस्थित होता है। दुराचारी भी यदि अपने दुराचार का फल संसार के सामने पूर्ण रूप से भोग लेता है तो संसार के लिए उपयोगी ठहर जाता है। ये वाक्य किस काल का है? सामान्य भूतकाल, सामान्य वर्तमान काल, अपूर्ण वर्तमान या अज्ञात वर्तमान। तो ये है सामान्य वर्तमान काल का। पुल्लिंग शब्द नहीं है, अपराधी, पापी, अत्याचारी और प्रवृत्ति। तो प्रवृत्ति एक पुल्लिंग शब्द नहीं है। गद्य शिक्षण पाठ प्रकार नहीं है। रिपोर्ताज, संस्मरण, कविता और कहानी। तो कविता शिक्षण पाठ नहीं है, रिपोर्ताज भी है, संस्मरण भी है और कहानी भी। किस शिक्षण में गति यति का ध्यान रखना परम आवश्यक है? उपन्यास, नाटक, कविता और कहानी। तो कविता में गति और यति का ध्यान रखना बहुत आवश्यक है। कविता शिक्षण में निम्न में से किस पाठ में ध्वन्यात्मक पर बल दिया जाता है? कौशल पाठ, रस पाठ, बोध पाठ, उपयोजन पाठ। तो यहाँ पर कौशल पाठ पर ध्यान दिया जाता है। जिन कविताओं में शाब्दिक सामग्री कठिन होने के कारण छात्र को रसानुभूति न हो, उनका अध्यापन किस प्रकार कराया जाना चाहिए? कौशल पाठ, रस पाठ, बोध पाठ या उपयोजन पाठ। तो यहाँ पर जिनमें छात्र को रसानुभूति ना हो, उनका अध्यापन बोध बोध पाठ की तरह कराना चाहें, कराया जाना चाहिए। पहले पढ़ी हुई कविता के आधार पर किसी रचना का लिया जाने वाला पाठ क्या कहलाता है? कौशल पाठ, रस पाठ, बोध पाठ, उपयोजन पाठ। तो ये कहलाता है उप शुद्ध उच्चारण तथा वर्तनी की शुद्धता हेतु सर्वाधिक उपयोगी विधि है। संश्लेषण विधि, विश्लेषण विधि, खेल विधि या उपकरण विधि। तो यहाँ पर सबसे अधिक शुद्ध उच्चारण के लिए विधि है विश्लेषण विधि। लिंगावलेप उपागम भाषा शिक्षण किस कौशल के लिए उपयोगी है? शुद्ध उच्चारण, शुद्ध लेखन, सृजनशीलता या भाषण कौशल। तो ये है शुद्ध उच्चारण के लिए उपयोगी है। निम्न में से भाषा शिक्षण के अन्य संसाधनों में शामिल है बाल सभा, प्रार्थना सभा, निबंध प्रतियोगिता, उपयुक्त सभी। तो यहाँ पर हो जाएगा आपका उपयुक्त सभी। एक छात्र जो लिखने में असमर्थ है उसे निम्न में से किस प्रकार से प्रेरित किया जाना उचित है? विषय वस्तु को तैयार कर उसके लेखन में अन्य छात्र की मदद दिलवाना, उसे लिखने की बजाय मौखिक अभिव्यक्ति के लिए प्रेरित करना, उसके लिए नियमित लेखक उपलब्ध कराना या इस और ध्यान नहीं देना। तो विषय वस्तु को तैयार कर उसके लेखन में अन्य छात्र की मदद दिलवाना। भाषा शिक्षण में डाल्टन विधि का प्रयोग उपयोगी है क्योंकि विद्यार्थी इसमें स्वप्रेरणा से सीखते हैं, इसमें मौखिक भाषा का विकास होता है, इसमें शिक्षक की आवश्यकता नहीं होती या बालक को परिश्रम से बचाती है। तो ये स्वप्रेरणा से सीखते हैं, इसलिए भाषा शिक्षण में डाल्टन विधि उपयोगी है। भाषा संसर्ग प्रणाली को निम्न में से किस अन्य नाम से भी जाना जाता है? तो इसे समवाय प्रणाली के नाम से जाना जाता है। किस विधा को द्रुत पाठ के रूप में नहीं पढ़ाया जाना चाहिए? कहानी, उपन्यास, जीवनी और निबंध। तो निबंध को कभी भी द्रुत पाठ के रूप में नहीं पढ़ाया जाना चाहिए।
देखो और कहो विधि में निम्न में से किस बिंब का विशेष महत्व है? श्रुतिबिंब, दृष्टिबिंब, विचार बिंब, भावबिंब। तो देखो और कहो तो दृष्टिबिंब का विशेष महत्व देखेंगे जब भी सीखेंगे। मूल्यांकन का विशिष्ट अर्थ है परिश्रपा, अंकन, मापन या निर्णय लेना। तो मूल्यांकन मीन्स हो जाएगा आपका निर्णय लेना। निम्न में से किस कार्य में मूल्यांकन का कोई विशेष महत्व नहीं है? पाठ्यक्रम निर्माण, शिक्षण विधि में सुधार, अधिगम को प्रभावी बनाना, परिवार में सामंजस्य। तो परिवार में सामंजस्य में मूल्यांकन का कोई महत्व नहीं है। व्यक्तिगत एवं सामूहिक मार्गदर्शन को प्रभावी बनाने के लिए निम्न में से सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। विद्यालय का भौतिक स्तर, छात्रों का अधिगम स्तर, मूल्यांकन प्रक्रिया, शैक्षिक प्रशासन। मूल्यांकन प्रक्रिया सबसे अधिक महत्वपूर्ण है। छात्र की व्याकरणिक क्षमता का मापन करने के लिए निम्न में से कौन सी परीक्षा अधिक उपयोगी होगी? रचना परीक्षा, साक्षात्कार, श्रुतिलेख, उच्चारण परीक्षा। तो रचना परीक्षा अधिक उपयोगी होगी। बहुविकल्पी परीक्षा का यह दोष है कि छात्रों की सृजनशील शक्ति का सही मापन नहीं हो पाता, छात्रों की भाषागत शैली का सही मूल्यांकन नहीं हो पाता, छात्रों की मौलिक अभिव्यक्ति का ज्ञान नहीं हो पाता या उक्त सभी। तो यहाँ हो जाएगा आपका ये सारे दोष बहुविकल्पी परीक्षा में मौजूद होते हैं। भाषा मूल्यांकन में प्रश्न पत्र की भाषा कैसी होनी चाहिए? मानक, स्थानीय, मात्र या कोई भी। तो हमेशा मानक भाषा का प्रयोग किया जाना चाहिए। मूल्यांकन की प्रमापीकृत विधि है साक्षात्कार, व्यक्ति अध्ययन, आत्मकथा या रुचि परीक्षण। तो मूल्यांकन की प्रमापीकृत विधि है रुचि परीक्षण। तो आज के वीडियो लेक्चर में इतना ही। इसी टाइप के मॉडल प्रश्न पत्रों की और ज़्यादा वीडियो पाने के लिए Dangi Academy चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिए। Thank you for watching this video.